दोस्तों, बिहार पंचायती राज बहाली 2024 के बारे में चलिए आप सभी फुल डिटेल्स जानकारी देखिए। ये जो बहाली होने जा रही है दोस्तों पंद्रह हज़ार पदों पर, इस पंद्रह हज़ार में देखिएगा तो कुछ ऐसे पोस्ट है जो कि टेंथ लेवल दसवीं पास पर है, कुछ ऐसे पोस्ट है जो कि बारहवीं लेवल पर है, कुछ ऐसे पोस्ट है जो ग्रेजुएशन लेवल पर है। तो चलिए यहाँ से आप सभी फुल डिटेल्स जानकारी देखिए, फॉर्म हर एक चीज़ के बारे में आप सभी को इस वीडियो में फुल डिटेल्स में जानकारी देने वाले हैं। तो दसवीं लेवल, बारहवीं लेवल, ग्रेजुएशन लेवल पर क्या कुछ सैलरी होगा, कौन-कौन सा पोस्ट है, और देखिएगा कुछ ऐसे भी है जिसके बारे में आप सभी एग्जाम डेट के बारे में भी जानना चाहते हैं तो इसके बारे में भी बताने वाले हैं। फॉर्म डेट, एग्जाम डेट, हर एक चीज़ के बारे में आपको इस वीडियो में ए टू जेड जानकारी मिलने वाला है। ये जो बहाली होने जा रही है दोस्तों बिहार पंचायती राज विभाग, तो यहाँ से आप सभी देखिएगा तो ये हिंदुस्तान का न्यूज़ है। पंचायती राज विभाग में पंद्रह हज़ार पदों पर बहाली होगी। इस पंद्रह हज़ार में देखिएगा तो बहुत सारे ऐसे पोस्ट है जो कि दसवीं लेवल टेंथ पास पर है, बारहवीं लेवल पर है, ग्रेजुएशन लेवल पर है, यानी अलग-अलग क्वालिफिकेशन के आधार पर अलग-अलग तरह का पोस्ट है। तो कैसे क्या सिलेक्शन होगा और आप में से कौन-कौन सी जी एल फोर वाले हैं, कौन-कौन सी जी एल फोर वैकेंसी के इंतजार में न्यू अपडेट जानना चाहते हैं बिहार दरोगा इंटर लेवल, तो देखिए इंटर लेवल में सी बी टी परीक्षा आप सभी को देना है। इसके लिए आप सोच रहे होंगे कि बहुत समय है, ऐसा नहीं है। और सी जी एल फोर की भी वैकेंसी आ रही है, तो क्या आप सभी न्यू अपडेट जानना चाहते हैं इन सभी वैकेंसी के बारे में कमेंट कीजिए। बाकी चीज़ों के बारे में आगे बताने वाले हैं, पहले आप सभी चलिए इस वैकेंसी के बारे में देखिए। ये जो न्यूज़ है दोस्तों हिंदुस्तान का न्यूज़ है, आज से चार दिन पहले का है। तो इस न्यूज़ के माध्यम से यह है कि पंचायती राज विभाग, तो यानी बिहार पंचायती राज विभाग में अलग-अलग तरह के क्वालिफिकेशन के आधार पर पंद्रह हज़ार पदों पर बहाली की जाएगी। और ये जानकारी देखिएगा तो यहाँ पर डिटेल्स में पटना हिंदुस्तान ब्यूरो, पंचायती राज मंत्री केदार प्रसाद गुप्ता ने कहा कि विभाग में लगभग पंद्रह हज़ार पदों पर बहाली जो है बिहार विधानसभा चुनाव से पहले कर ली जाएगी। यानी देखिएगा तो इसमें जो भी तरह की वैकेंसी है इन सभी चीज़ों के लिए आप सभी को ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। देखिए इसी पंचायती राज विभाग में देखिएगा तो एक बहुत अच्छा पोस्ट है पंचायत सचिव का, जो कि देखिएगा बारहवीं लेवल से रिलेटेड पोस्ट है। और ये जो बहाली की जाती है बी एस एस सी आयोग के माध्यम से, तो उसके बारे में भी इसमें बताया गया है। इसके अलावा आप देखिएगा तो यहाँ पर और भी टेंथ लेवल से रिलेटेड पोस्ट है। अभी आप सभी देखिएगा दोस्तों बिहार कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से बारह हज़ार एक सौ निन्यानवे पोस्ट पर जो वैकेंसी आई है, इसमें देखिएगा तो दो ऐसे पोस्ट है जो कि बहुत ही रॉयल है। पहला तो देखिएगा आप राजस्व कर्मचारी का है, तो आप सभी का फर्स्ट प्रेफरेंस रहने वाले। दूसरा देखिएगा पंचायत सचिव। तो ये दोनों पोस्ट दोस्तों जिसमें आपको टाइपिंग कुछ भी चीज़ें नहीं देना, एग्जाम के आधार पर ही आप सभी का सिलेक्शन होने वाला है। तो देखिए इतना अच्छा सब कुछ पोस्ट है तो तैयारी कीजिएगा तब तो आपका रिजल्ट होगा। और आप सभी को पता है कि आप सभी को सी बी टी एग्जाम देना है, 100 प्लस शिफ्ट में परीक्षा ली जाएगी। ऊपर से देखिएगा इसमें परसेंटाइल वाला नियम लागू है, नॉर्मलाइजेशन से भी एक कदम आगे है परसेंटाइल। तो अभी आप सभी के पास मौका, अच्छे से तैयारी कीजिए, सिलेक्शन ले लीजिए, क्योंकि देखिएगा तो अगले 8-10 साल तक ये वैकेंसी पंचायत सचिव, राजस्व कर्मचारी यानी बिहार एसएससी इंटर लेवल की नहीं आने वाली है। सीट खाली रहेगा तब तो वैकेंसी आएगी। पिछली बार 2014 में आई थी और देखिएगा तो यहाँ पर 2023 में वैकेंसी दी गई है। अब आपको कम से कम सात आठ साल का इंतजार करना पड़ेगा और अभी ये जो सीट है इसमें सीटों की संख्या और भी बढ़ने वाली है। तो फुल प्रिपरेशन के लिए आप सभी जाइए, एप्लीकेशन Success Planet के साथ जुड़ जाइए। अभी देखिएगा मेन तैयारी में दोस्तों आप सभी को प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़रूर अच्छे से कंप्लीट करना है, क्योंकि यहाँ पर देखिएगा सीबीटी एग्जाम दिया जा रहा है तो सौ शिफ्ट में लगभग परीक्षा होगी। तो इस तरह से देखिएगा पंद्रह हज़ार प्लस क्वेश्चन, तो पंद्रह हज़ार नए तरीके से क्वेश्चन, ये सब चीज़ें इतना तैयार करना संभव नहीं है। तो होगा क्या कि आपको ज़्यादातर क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से ही देखने को मिलेगा। हम आप लोगों के लिए क्या किए हैं, बिहार में ऑल एग्जाम यानी 100 प्लस परीक्षा, पिछले 20 साल में जितने भी एग्जाम हुए हैं सभी का क्वेश्चन बैंक देखिएगा दो फॉर्मेट में, पहला लाइव टेस्ट, दूसरा वन लाइनर फॉर्मेट में इस तरह से दिए हैं। अगर आप तीन चार बार पढ़ लीजिएगा उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आएगा आप आसानी से बना लीजिएगा। साथ ही देखिएगा एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ दरोगा अन्य परीक्षाओं का क्वेश्चन बैंक आपको जरूर कंप्लीट करना है। दरोगा, बीपीएससी, बिहार पुलिस से ज़्यादातर जीके साइंस में क्वेश्चन रिपीट होगा। बिहार एसएससी अपने एग्जाम से कम रिपीट करेगा, दूसरे एग्जाम से ज़्यादातर क्वेश्चन रिपीट करेगा। इसलिए हम आप लोगों को पिछले 20 साल में 100 प्लस परीक्षा दरोगा, BPSC, Bihar police all exam का क्वेश्चन बैंक इस तरह से प्रोवाइड करवा रहे हैं। देखिए बिहार एसएससी का जो सिलेबस है मैथ रीजनिंग जीके साइंस, तो सिलेबस अनुसार फुल तैयारी तो होगी ही, साथ में एक्स्ट्रा आप लोगों को मिलने वाला है। तो देखिए अगर आप समय रहते ज्वाइन कीजिएगा तब तो ये सब चीज़ें अच्छे से कंप्लीट कर पाइएगा। अगर आप देखिए एग्जाम का एक महीने रहेगा तो फिर आप अच्छे से हर एक चीज़ कंप्लीट नहीं कर पाइएगा। तो अभी आपके पास मौका है, जाइए फटाफट एप्लीकेशन के साथ कोर्स के साथ जुड़ करके जम के तैयारी कीजिए। सी जी एल फोर की भी वैकेंसी जल्द आ रही है, तो इसके बारे में अगर आप अपडेट जानना चाहते हैं कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को उसके बारे में भी अपडेट कर देंगे। अभी देखिए यहाँ पर पंचायती राज विभाग बहाली को लेकर मेन है, तो चलिए यहाँ से आप सभी इस पूरा न्यूज़ को हर एक डिटेल्स में देख लीजिए। तो यहाँ से आप सभी देखिएगा देखिएगा तो यहाँ पर पंचायती राज मंत्री केदार प्रसाद गुप्ता ने कहा कि विभाग में लगभग पंद्रह हजार बहाली पदों पर जो बहाली है बिहार विधानसभा चुनाव से पहले कर ली जाएगी। तो ये देखिए आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है। जैसा कि आप लोगों को कई दिन बताए हैं, बिहार में अभी इतनी सारी वैकेंसी इसलिए आ रही है कि इस बार देखिएगा तो यहाँ पर टारगेट ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसी कंप्लीट सब कुछ करना, भर्ती करना, यानी 10 लाख सरकारी नौकरी देना। और जो भी वैकेंसी आ रही है भले डिले कितना भी हो, लेकिन सभी वैकेंसी का टारगेट है दोस्तों अगस्त 2025। अक्टूबर में देखिएगा यहाँ पर सितंबर में बिहार विधानसभा आचार संहिता लागू हो जाएगा, इससे पहले ही अगस्त तक हर भर्ती प्रक्रिया को कंप्लीट कर लिया जाएगा। बिहार एसएससी इंटर लेवल जितने भी तरह की सीजीएल फोर, सीजीएल फोर में भले डिले हो रहा है लेकिन वैकेंसी आएगी तुरंत पीटी परीक्षा, मेन पीटी परीक्षा है। जैसे ही पीटी परीक्षा होगा रिजल्ट आएगा, रिजल्ट आने के बाद तुरंत यहाँ पर मेंस एग्जाम, मेंस और आगे देखिएगा तो एक महीने में मेंस एग्जाम दस दिनों में रिजल्ट, फिर इसके बाद वेरिफिकेशन, ये सब चीज़ों में ज़्यादा समय नहीं लगता, समय जो लगता है पीटी एग्जाम में ही, इसलिए आप सभी अच्छे से तैयारी कीजिए। तो यहाँ पर देखिएगा ये जानकारी जो है सूचना भवन में प्रेस वार्ता में बुधवार को कहा। प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी को उनतीस पद देखिएगा बीपीएससी को अधियाचना के लिए भेजी जा चुकी है। ये हायर लेवल का पोस्ट है, बीपीएससी के माध्यम से की जाती है। इसके बाद देखिएगा तीन सौ छियासठ पद अंकेक्षक की नियुक्ति हो चुकी है। निम्न वर्गीय लिपिक के 504 पद और पंचायत सचिव के 3532 पद। देखिए ये पंचायत सचिव वाला जो पोस्ट है 3532 तो बीएसएससी के माध्यम से की जा रही है। तो यहाँ पर देखिएगा बिहार कर्मचारी चयन आयोग को भेज दी गई है। इसके बाद देखिएगा दो हज़ार छियानवे तकनीकी सहायक के पद स्वीकृत है और नियोजन की कार्रवाई की गई है। इसके बाद देखिएगा पैंसठ सौ सत्तर लेखपाल और ग्राम कचहरी सचिव के पंद्रह सौ चार, तेईस सौ चार न्याय मित्र का नियोजन प्रक्रियाधीन है। छः सौ चौरानवे उन्होंने कहा कि सभी पंचायतों में बायोमेट्रिक सिस्टम लगेंगे ताकि कर्मी समय पर कार्यालय आए। और तेरह सौ बिरानवे पंचायतों में बायोमेट्रिक सिस्टम लगाए जा चुके हैं। अगले साल मार्च तक विभिन्न पंचायतों में आठ लाख छिहत्तर हज़ार यहाँ पर सोलर लाइटें लगा दी जाएगी। तो देखिए यहाँ पर पंचायती राज मंत्री जो है केदार प्रसाद गुप्ता जी यहाँ पर अपने जो भी काम है, सरकारी नौकरी, सोलर लाइट, ये सब चीज़ों के बारे में यहाँ पर बताए हैं कि ये सब चीज़ें करना है और की जा रही है। तो यानी देखिएगा पंचायती राज विभाग में जो भी बहाली ये सब चीज़ें दिया गया जल्द से जल्द कंप्लीट किया जाएगा। दूसरा देखिए कि एग्जाम को लेकर आप सभी जानना चाहते हैं पैंसठ सौ सत्तर लेखपाल के बारे में, तो देखिए उसकी परीक्षा भी जल्द ली जाएगी और ये भी भर्ती प्रक्रिया तुरंत सब कुछ कंप्लीट करवाया जाएगा। अब आपको इसके लिए ज़्यादा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अब देखिए इसमें बहुत सारे ऐसे पोस्ट है दोस्तों जिसकी बहाली पहले से आ चुकी है, तो यहाँ पर आप लोगों को क्लियर हो गया। बाकी देखिए नई वैकेंसी जो आ रही है पंचायत, यहाँ पर देखिएगा ग्राम कचहरी सचिव के, तो ग्राम कचहरी सचिव का एक अलग तरह का पोस्ट है। इसके बाद देखिएगा न्याय मित्र, दो अलग अलग तरह की ये जो पोस्ट है इसको लेकर अभी वैकेंसी नहीं आई है, तो ये वैकेंसी आप लोगों को देखने को मिलेगा। और आप में से जो भी बिहार एसएससी इंटर लेवल वाले हैं आप सभी अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि आप लोगों की भी भर्ती प्रक्रिया तुरंत सब कुछ कंप्लीट किया जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों बिहार पंचायती राज विभाग में पंद्रह हज़ार पदों पर बहाली को लेकर जो चीज़ें चल रही है न्यूज़ आप सभी हर एक चीज़ के बारे में देख लिए। और सी जी एल फोर का आप में से कौन कौन इंतजार कर रहे हैं, आप सभी क्या न्यू अपडेट जानना चाहते हैं सी जी एल फोर वैकेंसी को लेकर, तो फटाफट कमेंट कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में हम आप लोगों को अपडेट कर देंगे।